जी टीवी पर इन दिनों सिंगिंग डियालिटी शो सारी गामपाल लिटिल जैम्स की दू मची हुई है इस बार शो में कमाल के कंटस्टेंट पार्ट ले रहे हैं इस शो को अलका यागने कमार सानो अरुदित नारा इंड जज कर रहे हैं वहीं मनीश पॉल इस शो को होस्ट क करती नज़ा रहे हैं इस बार शो में कमाल के लित्ल चैंप्स आये हैं जो अपने गारों से सभी का दिल जीत हाल ही में शो का ग्रेंड प्रीमियर हुआ जिसमें प्यारे लाल जी पहुचे जहां सभी लिटर चैंप्स ने प्यारे लाल जी के सामने अपनी पर्फॉर्मेंस दी इस हफ्ते शो पर प्यारे लाल जी पहुचे उन्होंने सभी को गायकी की बारेकियां सिखाए इस दुरां श पर बात कर दी निज़र आए। कुमार सानु नी प्यारे लाल जी से कहा कि जब आप ये गाना बना रहे थे तो मेरी दिल से एक्छा थी कि मैं इस गानी की रिकॉर्डिंग में शामिल हो लेकिन मैं नहीं हो पाया तो आपकी अजासत हो तो मैं एक गाना यहां पर गाना चाहूँगा कुमार सानु की इस बात पर अलका यागनिक ने कहा कि प्यारी लाल जी अगर इस गानी को आप कंडक्ट करेंगे तो और भी जादा अच्छा होगा इस पर प्यारी लाल जी तयार हो गए और सभी को कहा कि इस गानी की खूबसूरती है इसकी शांती तो सभी एक दम शांत रहिए इसके बाद कुमार सानूरल का यागनिक ने ये गाना गाया दोनों ने बड़ी ही खूबसूरती से इस गाने को गाया और प्यारे लाल जी ने इसे कंडक्ट किया गाने के बाद कुमार सानूर ने प्यारे लाल जी से पूछा कि आप बताएंगे कि हमने कैसा गाया इस पर प्यारे लाल जी मजाक में बोलते दिखे कि बहुत अच्छा गाया ऐसा लग रहा था कि सच में एक हसीना है और एक दिवाना है इस पर सभी हस पड़े एपिसोड में सभी कंटेस्टन ने प्यारे लाल जी को अपने गानू से खुश कर दिया इस हफते परफॉर्मर डूइट गाती निजराय जहां पर सतीश कुमार ने वजट यमला पगला दिवाना गाकर सभी को खुश कर दिया सतीश ने ये डूइट परफॉर्मेंस गुरकीरत के साथ गाई सतीश को सुनकर प्यारे लाल जी काफी खुश निजराय इससे पहले भी सतीश रंगबर से गाकर अपने खुश्णमा अंदास से जज़ेस और जूरी का दिल जीत चुके है सतीश के इस परफॉर्मेंस के बाद तो जूरी मेंबर्स ने उन्हें गोद में उठा लिया था सतीश ने एक बार फिर अपनी धमाकिदार परफॉर्मेंस से सभी का दिल जीत लिया वही सबके रिक्वेस्ट पर प्यारे लाल जी ने सेट पर प्यानो भी प्ले किया प्यारे लाल जी ने जिंदकी हर कदम एक नई जंग है कि धुन प्ले करी जिस पर जजेस और जूरी मेंबर सहित कंटेस्ट इन गुन गुनाती नजर आए और सेट का माहौल खुश्णवा हो गया